बहुत लोग में से पूछते हैं, प्रॉफिट में बजट गया, यह कैसे हुआ? इतने स्कूल बना दिये, इतने महला दिये, इतने अस्पताल बना दिये, 1281 कच्ची कॉलोनियों के अंदर सड़के और नालियां बना दी, साड़े 900 कॉलोनियों के अंदर सीवर की पाइपलाइन डाल दी, 500 से जादा कॉलोनियों के अंदर पानी की पाइपलाइन डाल दी, इतने लोगों को तील ख्यात्रा पे भेज रहे हैं, विजली का बिल जीरो कर दिया, पानी बीस हजार लीटर माफ कर दिया, जो शहीद होते हैं उनके परिवार को एक एक करोड रुपे का जहादत राशी देते हैं, इतने काम, इतने काम, इतना पैसा कहां से आ रहा है। रोए नहीं, हमने शिकायत नहीं करी, उधर भी हम संगर्श करते रहे, लेकिन अपने पुपी के लोगों को उनके सारी से घुदाईं भी एक साथ देते रहे। आ रहा है रहा है। वयापारियों की association के अंजर मैंने जँके कहा, मैंने का तुम ऐर्म कमाने के लिए मंदिरों को पैसा देते हैं, तुम ऐर्म ऑने के लिए सून MPH की अस्पताल जाते हो, अगर सो रुपे, तूम ऐक स्कूल बनाने के लिए एक उच्छी के लिए, सो रुपे अगर तुम टैक्स का पैसा दोगे उससे में एक हजार बच्चों को पढ़ा दिना दूए व्यापारी ने हमें टैक्स देना चाहदो किया और उस पैसे पे हमने फिर फिजूल खर्ची खतम करी हमने ध्रष्टाचार खतम करा एक राज्य के एक मुख्यमंत्री ने अभी 119 क्रोड का जहाज खरीदा आपने लिए परस्नल मैंने जहाज नहीं खरीदा आपने लिए मैंने 140 क्रोड रुपे खर्च करके अपने दिल्ली की बहन और माबेटियों के लिए सारी यत्रा मुख्ट कर दे लिए हमारा एक फ्लाइवर वो वजीरपूर वाला फ्लाइ बिजनी की माफ कर दी, 200 इनिट माफ कर दी, हमने पानी मुफ्ट कर दिया, हमने सरकारी स्कूल शांदार कर दिये, सारे दिल्ली के अस्पतालों के अंदर, महला क्लिनिक के अंदर, पॉली क्लिनिक के अंदर, सारी दवाईया मुख्ट, सारी टेस्निक, सारा इलाज मुख्ट मिनिमम वेच साड़े आठ हजार से हमने सीधे तेरा जार, चौदा अजार, पंदरा अजार कर दी है एक परिवार के साठ हजार रुपे साल की बचत होगी हर परिवार की जेग में डाल दी पचास लाग परिवार हैं, तीस हजार करोड रुपे की जेग में डाल दी है अगर एकनॉमिक पाम्ज़मा बात करें तो जेग में लिक सीधे तीस हजार करोड रुपे की दिमांड पैदा कर दी है तो आज ये thाबित हो गया कि भारत के इतिहास की 70 साल की सबसे इमानदार सरकार है ये जिने पान साल का आलिट करने के बाद किसी सरकार की अनिफ ही इस रिपोर्ट के अंदर सिए जिने तारिफ के तुल बांदे हैं वोने कहा है कि पिछले पांच साल में दिल्ली सरकार प्राफित में रही है।